जब बदलती है दिशा हवाओं की, परिंदा परवास बदलता है, संभलता है जब इंसान सर्द हवाओं में, वक्त आगाज बदलता है। जी हाँ साथियों, समय के साथ साथ बदलना जो है इंसान की फितरत है, और अगर नहीं है तो वो रह जाता है बहुत ज़्यादा पीछे। आज का समय है जब हमें समय के साथ चलना पड़ेगा और हमें जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको यूज़ करना पड़ेगा। साथियों जी हाँ, आज हम बात करेंगे solar panel के बारे में। solar panel जब लगाए जाते हैं तो उनका स्लोप हमेशा जो है साउथ में या साउथ ईस्ट में रखा जाता है इंडिया में। लेकिन वास्तु कहता है कि स्लोप किसी भी ऊपर की छत या कोई भी स्लोप, कोई भी ढलान साउथ में या साउथ वेस्ट में नहीं होना चाहिए, साउथ ईस्ट में भी नहीं होना चाहिए। अब कैसे करें इस ढलान को ठीक, कैसे लगाएं solar panel और कैसे चलें हम प्रकृति के साथ, बहुत बड़ा सवाल देश के सामने, इंसानियत के सामने। जी हाँ, आज इसी की बात करने के लिए मैं आपको लाया हूँ, जिसमें कि आपको बताऊंगा कि कैसे यूज़ करें आप वास्तु अगर आपने लगाना है अपने घर में solar panel.
देश विदेश में डॉक्टर आनंद भारद्वाज एक पॉपुलर सेलिब्रिटी के रूप में अपनी पहचान बना चुके हैं। डॉक्टर भारद्वाज विश्व के highest qualified vastu consultant, vastu consultancy के क्षेत्र में विभिन्न संस्थाओं, मंत्रियों, विशिष्ट व्यक्तियों, अधिकारियों और संतों से 200 से भी ज्यादा अवार्ड से सम्मानित और सुशोभित। डॉक्टर आनंद भारद्वाज यानी Vaastu Shastra के एनसाइक्लोपीडिया।
नमस्कार साथियों, मैं हूं डॉक्टर आनंद भारद्वाज और आज फिर लाया हूं एक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक आपके सामने, जिसके बारे में आपको बताना ज़रूरी है, क्योंकि समय के साथ साथ रहने सहने का ढंग बदलता चला गया, बिल्डिंग बदलती चली गई, सरकार के बाई लॉज बदलते चले गए और हाँ, हमारे जीने का नज़रिया भी बदल गया। आज हम कोशिश करते हैं कि नॉन कन्वेंशनल जितने भी रिसोर्सेज हैं, जितने भी एनर्जी सोर्सेज हैं, उन सबको हम यूज़ करें। अब जैसे कि आपने सुना है कि आजकल solar panel का बहुत ज़्यादा चलन है और होना भी चाहिए, क्यों ना हो। सूर्य देवता हैं, अपार भंडार है उनके पास एनर्जी का, जो कभी ना ख़त्म हुई ना कभी ख़त्म होगी। साथियों, फ्री की ऊर्जा है, मुफ्त की ऊर्जा है, इसको ले लो अपने कल्याण के लिए, लगा लो अपने घरों पर solar panel. लेकिन जब solar panel लगा लो, कह तो दिया भारद्वाज जी आपने, लेकिन लगाएं कैसे? आपके मन में आएगा सवाल, क्योंकि जो solar panel आपकी छत पे लगेंगे उनका ढलान होगा हमेशा साउथ की तरफ या साउथ ईस्ट की तरफ। लेकिन वास्तु कहता है कि जब भी कोई स्ट्रक्चर आप छत के ऊपर लगाते हैं, अपने घर के ऊपर लगाते हैं, तो उसका जो स्लोप है, ढलान है, वो हमेशा या तो नॉर्थ में होना चाहिए या फिर ईस्ट में होना चाहिए। अब क्या करें साथियों, इसके बारे में आपको बहुत ज़्यादा लॉजिकल समझना ज़रूरी है आपके लिए। पहली बात तो यह है कि आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने घर पे solar panel लगाएं, सूर्य ऊर्जा को, सौर ऊर्जा को अपने घर में आप यूज़ करें। फोटो सेल्स लगे होते हैं उसके अंदर और उससे बिजली बनती है।
आपको ये जानना ज़रूरी है कि यहाँ पर वास्तु कहाँ आड़े आता है। वास्तु बिल्कुल आड़े नहीं आता आपके। जी हाँ, ढलान, क्योंकि सूरज की जो दिशा है वो चलने की है ही ऐसी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कि जो सूरज निकलता है वो ईस्ट से निकलता है, साउथ ईस्ट में जाता है, उसके बाद धीरे धीरे उसकी जो वेवलेंथ है वो कम होती चली जाती है, फ्रीक्वेंसी बढ़ती चली जाती है, और जो हीट एरिया आता है, जो सबसे ज़्यादा शाइन आती है सूरज की, वो आती है साउथ में या साउथ ईस्ट में, थोड़ी सी साउथ वेस्ट में भी आती है। तो जो सिस्टम है लगाने का पैनल का वो यही है कि आपका जो स्लोप है सोलर पैनल का वो साउथ में रहेगा, लेकिन ये आपकी वास्तु की ऊर्जा को नष्ट नहीं करने वाला है। क्यों? क्योंकि ये वो छत नहीं है जो पूरी छत का पानी इकट्ठा करेगी, इकट्ठा करने के बाद पानी को वहां से निकालेंगे ईस्ट में या नॉर्थ में, ऐसी छत नहीं है। इसमें क्या होता है कि छोटे छोटे बोर्ड होते हैं, इसके पैनल्स होते हैं, और जगह जगह से पानी जो है नीचे गिरता रहता है, कहीं पर पानी इकट्ठा नहीं होता। इसलिए इसमें जो पानी का जो फंडा है वास्तु का वो यहाँ पर अप्लाई नहीं होता। दूसरी बात, इस बात को सोचो आप कि जो हम सोलर पैनल लगा रहे हैं वो क्या कर रहा है, वो अग्नि तत्व को इकट्ठा कर रहा है, वो फायर एलिमेंट को इकट्ठा कर रहा है, क्योंकि उससे बिजली बन रही है साथियों। और अग्नि तत्व की दिशा आपने सोचा है, आपको पता है अच्छी तरह से कि साउथ ईस्ट होती है या साउथ होती है, तो फिर क्यों ना इसका ढलान हम साउथ में कर दें या साउथ ईस्ट में कर दें। तीसरी बात एक बहुत अच्छी ये भी है कि आप जब शुरू करते हैं अपना सोलर पैनल लगाना तो आपके घर का जो साउथ का पार्ट होता है वो कवर्ड हो जाता है, वो ऊंचा हो जाता है, थोड़ा सा भारी भी हो जाता है। वास्तु आपकी इसमें भी हेल्प करता है। लेकिन अगर आपको सोलर पैनल घर पे लगाने हैं, आपके पास बड़ी छत है या छोटी छत के ऊपर थोड़ा सा अगर आपको सोलर पैनल यूज़ करना है साथियों, तो आप कोशिश करें कि उस छत के ऊपर साउथ वेस्ट से शुरू करें या साउथ में शुरू करें और उसको धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते साउथ ईस्ट तक लेके जाएं। ईस्ट में जो है अवॉइड करें कि ना लेके जाएं, स्टार्टिंग करें साउथ वेस्ट से। अब मैंने आपको बता दिया कि आपको अपने घर पे अगर सोलर पैनल लगाने हैं तो बिल्कुल ढलान करो साउथ में, कोई समस्या नहीं है। ये ऊंचा भी करेगा, भारी भी करेगा, साथ में जो है साउथ ईस्ट की जो फायर एलिमेंट है उसको आराम से कैच करेगा। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं हम, सदर्न हेमिस्फीयर की बात नहीं कर रहे हैं अभी। तो इसको अगर आप यूज़ करेंगे तो आप देखिए आपके घर में भरपूर बिजली मिलेगी, भरपूर आपको लाइट मिलेगी और आपका बिजली का जो बिल है वो कम हो जाएगा। और यही होता है वास्तु, जिसे हम कहते हैं कि vastu is nothing but living in harmony with nature. साथियों, भगवान की बनाई हुई नेचर के साथ साथ मिलकर रहने का नाम ही वास्तु है। और प्रकृति ने, नेचर ने हमें जो कुछ भी ऊर्जाएं दे रखी हैं उनका भरपूर इस्तेमाल करें और सच्चे मन से करें, ईमानदारी से करें, इसी में हमारा भला है। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करेंगे, एक नया टॉपिक लेकर आएंगे जो कि आज के ज़माने के हिसाब से बहुत ज़्यादा रेफरेंशियल होता जा रहा है। तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you very much and take care. अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं और आपको ऐसा लगता है कि मैं आपको बहुत अच्छी जानकारी देता हूं, तो इनको आप लाइक करें, इनको शेयर करें, साथ में इनको सब्सक्राइब भी करें।